आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें। आज हम करने जा रहे हैं छठी की कक्षाओं के लिए विज्ञान की वर्कशीट नंबर तेरह और आज की तारीख है 13 नवंबर। आपको याद है हम पौधों के बारे में बहुत सारी बातें जान चुके हैं और आज उसी संदर्भ में हम आगे बढ़ रहे हैं और उसमें भी स्पेशली हम फूल के बारे में बात कर रहे हैं कि फूल पौधे का सबसे खूबसूरत और रंगीन भाग होता है। हमें पता है कितने कलर होते हैं, कितने सारे रंगों के फूल होते हैं और फूल तने या शाखा से एक छोटे से डंठल की सहायता से जुड़ा होता है। एक छोटा सा डंठल होता है, वो हमने देखा ही है। और इस डंठल के आधार के ऊपर चार चक्कर होते हैं। कितने? चार चक्कर। एक फूल में बाह्य दल यानी बाहर का दल और पंखुड़ियाँ, पुंकेसर और स्त्री केसर होते हैं। तो ये बाह्य दल, पंखुड़ी, पंखुड़ी तो आपको पता ही है कि क्या होती हैं। पुंकेसर, स्त्री केसर, ये सब क्या होता है, चलो ये सब देखते हैं और जानते हैं फूल के बारे में कुछ खास बातें। आप इस चित्र को देख रहे हैं, यहाँ पर एक फूल बनाया गया है। इस फूल को जब हम ठीक से देखते हैं तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है डंठल, जो हमने अभी भी पढ़ा था कि फूल जो एक डंठल से जुड़ा होता है। तो ये डंठल है जो हरे रंग का होता है और इसी हरे रंग के कुछ पत्तियां जैसी होती हैं जो फूल के नीचे लगी होती हैं। जो आपने देखा है कली जब बंद होती है तो वो उसके ऊपर होता है, तो इसीलिए इसको बाह्य दल बोलते हैं, क्योंकि जब तक फूल खिलता नहीं है, कली होती है, तो वो इन्हीं पत्तियों के अंदर जो है पूरा फूल होता है और जैसे ही वो खिलता है तो ये नीचे की तरफ मुड़ जाती हैं और फूल में से पंखुड़ियाँ निकल आती हैं। तो ये जो है यही है बाह्य दल, जो हरे कर, हरे हरे रंग की पत्तियां होती हैं। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है दल, बाह्य दल के साथ दल। दल किसको बोलते हैं? पंखुड़ियों को दल बोलते हैं। ये तो ये जो पिंक कलर की, गुलाबी रंग की दिखाई दे रही है, सब पंखुड़ियां हैं। उसके बाद आप इसके बीच में देखिए, बिल्कुल ये बीच वाला हिस्सा जो है फूल के अंदर जब हम देखते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देते हैं कई बार दाने दाने जैसे बने होते हैं, एक गोल हिस्सा बना होता है, जैसे ये गोल है। ये जो गोल हिस्सा है इसको हम बोलते हैं अंडाशय। और आप जब इसे ध्यान से देखेंगे तो इसी अंडाशय से एक सीधी लाइन निकल रही है और जो ऊपर जाके गोल हो जाती है। तो ये जो सीधी लाइन जाती है इसको बोलते हैं वर्तिका। अंडाशय में से वर्तिका जाती है और वर्तिका ऊपर से जहां पर गोल हो जाती है उसे बोलते हैं वर्तिकाग्र। आपको ये तीन बातें ध्यान रखनी है, अंडाशय, अंडाशय से वर्तिका और वर्तिका से वर्तिकाग्र। तो ये तीनों मिलकर कहलाते हैं स्त्री केसर। स्त्री केसर का क्या मतलब होता है? ये फूल के वो स्त्री वाले अंग हैं जिससे कि उनके अंदर जनन होता है या उनकी संख्या बढ़ती है। उसके बाद दूसरी तरफ देखिए, जहां पे हमने बाह्य दल की बात की, उसके बाद हमने पंखुड़ी की बात की। इसके साथ ही आपने देखा होगा अंडाशय के साथ जो हमने बात की वर्तिका और वर्तिकाग्र की, इसके साथ में और दूसरी इसी तरह की पंख ऐसे लंबी लंबी उसमें से तंतु जैसे जाते हैं सीधे सीधे। तो ये जो तंतु जाते हैं इसमें से, ये तंतु के ऊपर वाला हिस्सा ऐसे बना होता है जैसे यहाँ पर चित्र में हमें दिखाई दे रहा है। तो ये जो सीधे धागे जैसे जा रहे हैं इसे तो तंतु बोलते हैं, और जब ये धागे जैसे ऊपर से गोल हो जाते हैं तो गोल हिस्से को बोलते हैं परागकोश। तो ये तंतु और ये परागकोश, तो परागकोश और तंतु ये दोनों हैं पुंकेसर, यानी कि नर भाग हैं फूल के अंदर के, जो जनन प्रक्रिया में सहायता करते हैं। जनन के लिए मादा भाग और नर भाग दोनों जरूरी हैं। तो स्त्री केतर केसर जो है वो मादा भाग होता है और पुंकेसर जो है वो नर भाग होता है। तो पुंकेसर में कौन कौन से दो दो, दो हिस्से आते हैं, परागकोश और तंतु। और स्त्री केसर में कौन कौन से भाग आते हैं, अंडाशय, वर्तिका और वर्तिकाग्र। मैं उम्मीद करती हूँ ये आपको याद हो गया होगा, नहीं हुआ है तो वीडियो को रिवाइंड करके या वीडियो को रोक के नहीं याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये है एक इंपॉर्टेंट नॉलेज। अब बढ़ जाते हैं आगे की तरफ। जो बातें मैंने अभी अभी आपको बताई थी वो सब यहाँ डिटेल में लिखी हैं, तो हम एक बार पढ़ तो जरूर ही लेते हैं। बाह्य दल हरी पत्ती जैसी संरचना होती है जो कली की रक्षा करते हैं। यहाँ पर ये चित्र भी दिखाया गया है और मैंने आपके लिए इस चित्र को बड़ा करके भी लगा दिया है जिसे आप देख सकते हैं आगे। और ये एक फूल का सबसे बाहरी भाग होता है, क्योंकि ये सबसे बाहर होता है, फूल तो इसके अंदर होता है। फिर उसके बाद दूसरा है पंखुड़ी। पंखुड़ी फूल का रंगीन भाग है और इसमें खुशबू होती है और ये ही जो रंगीन पत्तियां होती हैं कीटों को आकर्षित करती हैं। जैसे आपने देखा ना, फूलों पर तितली भी बैठती है, मधुमक्खी भी बैठती है, भौरे भी बैठती है, तो ये सब क्या हैं, ये सब कीट हैं। तो ये कीटों को आकर्षित करती हैं और दूसरे भी ऐसे बहुत सारे कीट जो है फूलों पर बैठते हैं और ये दूसरा बाहरी चक्र बनाते हैं। तो सबसे सब सबसे बाहर कौन था, सबसे बाहर था बाह्य दल, उसके अंदर होती हैं पंखुड़ियाँ और पंखुड़ियों के अंदर जो है हमें पुंकेसर और उसके भी अंदर हमें स्त्री केसर दिखाई देता है। तो पुंक, अब स्त्री केसर की बात करें तो फूल का मादा जनन अंग होता है जो मैंने आपको बताया, जिसमें अंडाशय, वर्तिका और वर्तिकाग्र होते हैं। पुंकेसर फूल का नर जनन भाग होता है और इसके अंदर डंठल होता है जिसे तंतु कहते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया था धागे की तरह ऊपर बढ़ रहा था और ऊपर की तरफ से वो थैले की तरह गोल हो जाता है जिसे परागकोश बोलते हैं, जिसके अंदर परागकण होते हैं। तो ये हो गई बातें। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। ये मैंने बड़ा करके यहाँ पर दिखा दिया है, आप चाहें तो वीडियो यहाँ पर रोककर इन चित्रों को देख सकते हैं और देखकर आप जो है शांति से इन्हें याद करने की कोशिश भी कर सकते हैं। और बिल्कुल इसी तरीके से ये दूसरा भाग है जो दूसरी तरफ दिया हुआ था। अब बढ़ जाते हैं आगे कि दरअसल फूलों के कार्य क्या होते हैं। तो फूलों के होते हैं जो कार्य, उसमें है फूल सबसे पहले पौधों का जनन अंग है। फूलों के अंदर पौधों का, क्योंकि आपको पता है ना फूल के अंदर ही बीज भी होते हैं जिससे हम और नए पौधे भी बना सकते हैं या बनते हैं या उगते हैं। फूलों की पंखुड़ियां रंगीन होती हैं, कीटों को आकर्षित करती हैं और कीट जो है वो परागण में मदद करते हैं।
और परागण के पश्चात फूल बीज उत्पन्न करता है। जैसे मैंने कहा ना, फूल के अंदर बीज होते हैं, तो बीज कैसे बनते हैं? इन्हीं कीटों के परागण की सहायता से। तो चलो अब बढ़ जाते हैं फू, फूलों के तीन कार्यों को देखने के बाद आगे की तरफ। अब इन्होंने आपको एक एक्टिविटी करने के लिए कही है और ये एक्टिविटी वैसे तो मैं यहाँ पर भर सकती थी, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ी सी कोशिश तो करें, क्योंकि साइंस का सवाल है। करना सिर्फ इतना है, आपको कुछ फूल लेने हैं जो भी आपके घर के आसपास, आजकल तो वैसे भी पूजा का माहौल चल रहा है, दिवाली वाली बात है, तो कोई भी फूल जो भी आपके सामने आए, एक दो फूल ले लीजिएगा, उसका नाम लिख दीजिएगा फूल का। और फूल का नाम लिखने के बाद यहाँ पर फूल का नाम लिखिए, उसके बाद उसके बारे में कुछ बातें बताइए, बाहर दल की संख्या बताइए, जो बाहर जो हरी हरी पत्तियां थी उन्हें गिन लीजिए, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, उसकी संख्या बता दीजिए और उसका रंग बता दीजिए कि कैसे रंग की है। ज़्यादातर हरे रंग का होता है, किसी दूसरे रंग का भी हो सकता है, तो उसे आप यहाँ पर बताएंगे। फिर पंखुड़ी की संख्या और रंग भी गिनने हैं, तो उसके अंदर फिर पंखुड़ियाँ हैं जो कोमल कोमल होती हैं, रंग बिरंगी, उनको गिन लीजिए और उसका रंग भी बता दीजिए। जैसे मान के चलो आपने सूरजमुखी का फूल लिया, तो सूरजमुखी का फूल में तो बहुत सारी पत्तियां होती हैं, उनको गिन लेना, उसके बाद उसका रंग बता देना, उसका रंग तो येलो होता है या ऑरेंज होता है, तो वो आप यहाँ लिख दीजिए। उसके बाद क्या बाहरी दल और पंखुड़ी जुड़े हुए हैं या अलग हैं, तो आपको वो देखकर बताना है कि वो आपस में चिपके हुए हैं या अलग-अलग हैं, और उसके बाद यहाँ लिखना है। फिर आपको बताना है कि पुंकेसर, जो मैंने आपको बताया था ना, तंतु, तंतु के साथ परागकोश बताया था, पंखुड़ी से जुड़े हुए हैं या अलग हैं, और वो आपको लिखना है यहाँ पर। भाई ये तो गुलाब के बारे में बताई गई है यहाँ पर सारी बातें ऊपर, यहाँ पर आपको अपनी बात बतानी है और आप कम से कम दो फूल के बारे में तो ज़रूर ही लिखने की कोशिश करना, बाकी कम से कम एक तो ज़रूरी लिख देना और दो से ज़्यादा कितने भी लिख लेना। स्त्री केसर के बारे में बताना है कि उसके अंदर है या नहीं है, तो स्त्री केसर वैसे तो आपको मिलेगा ही उसके अंदर, लेकिन फिर भी आप एक बार चेक कीजिएगा कि है कि नहीं। स्त्री केसर जिसके अंदर अंडाशय होगा, गोल गोल होगा, वो अंडाशय होगा और उसमें उसी के आसपास से जो है पुंकेसर की तंतु निकलते हुए दिखाई देते हैं। तो ये हो गई एक्टिविटी जो आपको खुद करनी है। अब बढ़ जाते हैं आगे प्रश्न उत्तरों की ओर। देखें आज हमने क्या सीखा, प्रश्न उत्तर कर लेते हैं, प्रश्नों के उत्तर देने हैं हमें। वैसे तो आपको सारे प्रश्नों के उत्तर आते ही होंगे अब इतना सीखने के बाद, लेकिन फिर भी हम प्रैक्टिस तो ज़रूर ही करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको अपने सारे त्योहारों की बधाइयाँ दे दूं। अभी आ गई है, बड़े सारे त्योहार एक साथ आ गए हैं, धनतेरस की, छोटी दिवाली की, बड़ी दिवाली की, गोवर्धन पूजा की और भैया दूज की। आप सभी को बहुत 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 सारी शुभकामनाएं। आपके सभी त्योहार और दिन मंगल हों। साथ में क्योंकि त्योहार पर बहुत सारे गिफ्ट दिए जाते हैं और बहुत सारे गिफ्ट हमें भी मिलते हैं, तो मैं तो आपको रोज़ वीडियो के रूप में गिफ्ट देती ही हूँ और आज भी दे ही रही हूँ। और अब मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और एक छोटा सा गिफ्ट चाहती हूँ, वो ये करना आपको सिर्फ इतना है कि आपकी वीडियो के नीचे जो रेड कलर का निशान है सब्सक्राइब जिस पर लिखा हुआ है, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दिवाली गिफ्ट के तौर पर ही सही प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
वीडियो को आप जैसे ही सब्सक्राइब को क्लिक करेंगे उसका कलर चेंज हो जाएगा, मतलब चैनल सब्सक्राइब हो गया। चैनल को सिर्फ एक ही बार सब्सक्राइब करना है केवल, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, लेकिन सब्सक्राइब तो ज़रूर ही कर दें। अब बढ़ते हैं आगे प्रश्न उत्तरों की ओर। पौधों के प्रजनन अंग का नाम बताना है, तो पौधों का प्रजनन अंग होता है फूल, ये हमने पढ़ लिया है। फिर फूल के किस भाग में पुंकेसर और परागकोश होते हैं, ये हमें बताना है। तो फूल के डंठल पर पंखुड़ियों के बीच में कुछ लंबे लंबे सूत्र जैसी रचनाएं होती है, जो मैंने आपको बताया ना, तंतु जैसे धागे जैसे निकल रहे होते हैं, ऊपर की तरफ को ऊपर की तरफ बढ़ते हैं और ऊपर जाके ये गोल या फूले हुए होते हैं, जो मैंने आपको चित्र में दिखाया था, इन्हें ही कहते हैं पुंकेसर। पुंकेसर फूल का नर भाग होता है और पुंकेसर के ऊपरी सिरे पर स्थित फूले हुए भाग को ही परागकोश कहते हैं। इन्होंने पुंकेसर और परागकोश के बारे में पूछा था, वो हमने यहाँ बता दिया। फिर इन्होंने पूछा है पौधे का कौन सा भाग परागण में मदद करता है, तो फूलों में रंगीन पंखुड़ियां होती हैं जो कीटों को आकर्षित करती हैं और परागण में मदद करती हैं। तो फूलों फूलों की पंखुड़ियां परागण में मदद करती हैं। तो अब चौथा प्रश्न, फूल के नर और मादा प्रजनन अंग का नाम बताना है। तो चलो ये भी बता देते हैं, फूल के नर और मादा अंग का नाम। तो फूल का जो नर अंग होता है उसको कहते हैं पुंकेसर, ये मैंने आपको एकदम शुरू में ही समझा दिया था। और मादा अंग को कहते हैं स्त्री केसर। जब हम फूल को फूल के पार्ट्स देख रहे थे तब मैंने ये आपको बताया था। अब चित्र को पहचानना है, यहाँ पर आपको एक चित्र दिया गया है और चित्र को पहचान कर आपको बताना है कि चित्र में क्या दिखाया गया है। एरो के निशान दिए हैं ना काले रंग के, तो ये काले रंग के एरो से क्या दिखा रहे हैं, क्या हमसे पूछ रहे हैं। तो ये एक फूल के अंदर का अंडाशय है जिसे इस चित्र में दिखाया गया है, जो हमने बता दिया कि चित्र में फूल के अंडाशय को दिखाया गया है। तो ये हो गया हमारा उत्तर नंबर पाँच। और आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी सी प्यारी सी वीडियोस के साथ। आपके सारे त्यौहार मंगल हों और फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और बहुत सारा धन्यवाद।